अलो फ्रेंड आपका स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल विथ माई गार्डन में दोस्तो आठ का जो हमारा टोपिक है और लेपड लीली प्लांट के बारे में है वैसे दोस्तो इस प्लांट के अलग-अलग कई नाम है उसमें से एक सिल्वर स्पील भी बोला जात करता है इसके अलाव भी कुछ है मुझे रिसर्च में नाम मिले है दोस्तो तो इब खूब्सूरत प्लांट है और अपने गार्डन की खूब्सूरती बढ़ता है उसके साथ ही दोस्तों इसमें गमले की बात करू तो ये मेडियम थोड़ा चोड़ेंवाला गमला होगा 있어서 इसमें अच्छी तरह से फ्यलेगा और इसमें ज्यादा गहरेंवाले गमली की बहुत जरुरत नहीं है दोस्तो यह प्लांट बहुत no नहीं जाता है पर थोड़ा चोड़ा वाला होगा तो इसकी खुबसूरती है वह ज्यादा बढ़ेगी इसमें दोस्तों चोटे-चोटे बल्ब से यह प्लांट ग्रो होता है इसके मिके प्याज की तरह चोटे-चोटे बल्ब होते हैं और दोस्तों एक और भी बात बता दू कि कि यह प्लांट मेंने बल्ब से ग्रोग नहीं किया है पर इसकी healthy यदि cutting मिल जाए यानि की पत्ता healthy तो उसमें भी अपने आपको survey कर जाता है उसमें भी रूट बन जाते हैं और एक प्लांट से आने प्लांट हो तैयार हो सकते हैं ऐसा नहीं है कि केवल बल्ब से ही यह ग्र है संक्यूलेट्ट फेमिली से बिलोंग नहीं करता है और एजिटू पलांट है तो इतनी ज्याद़ कोई केयर करने की इसकी जरूरत नहीं रहती है उसके बाद दोस्तों बैंक ही बात करहूं तो जैसे मिने कहाःट में इतना पानी की की दोस्तो requirement रहती है इस प्लाइंट को भी इतनी ही requirement रहती है ज्यादा इसमें वोतरिंग ना करें जब भी मिट्टी है वह ड्राई हो जाए तो इसमें watering कर सकते हो दोस्तो उसके बाद दोस्तो इसमें हम धूप छाओ की बात करें तो वैसे तो यह प्लांट तेज धूप को भी बरदाश कर लेता है लेकिन जहां तीन चार या पास गंटे की धूप आती हो जगा पर ही रखे यदि समझ लीजी के गर्मियों का मौसम है तो इतनी इनप है पर स पूरी समलीगे प्लांट के पत्ते को जलने के तांसीज रहते है उस जगह पर ना रखे कि कि बहुत ते दुप में तो यह और एक प्लांट में कोई ना कोई दिकत खड़ी हो ही जाती है वेसे तो यह प्लांट अपनी पत्तियों से बहुत ही खूप सूरत लगता है पर इसम पत्तों में दोस्तों कई वेरियेशन भी पाए गए है वैसे तो यह प्लांट है और दोस्तों साउथ आपरिका का नेटी है और इसमें दोस्तों फर्टिलाइजर की बात करूँ तो वैसे कोई फर्टिलाइजर में ज्यादा इसमें मैंने नहीं दी है और पत्तों को जैसे का पानी है वो ठहरा नारा है उसका आपको खास ख्याल रखना होगा क्योंकि इससे इसके प्लांट में दिक्कत आ सकती है और दोस्तों यह प्लांट खुद को मल्टिप्लाइ करता रहता है एक प्लांट से अनेक प्लांट हो तयार होते है जैसे कि एक बल्ब से आप छोटे- भी आपको देनी ही पड़ेगी और इस प्लांट में मुझे कोई अभी तक दोस्तों फंगस या डिसी सभी तक मैंने दिखे नहीं है तो ज्याज़े तर यह प्लांट है वो एल्थी रहता है दोस्तों तो बिना के वैसे चलने वाला प्लांट है तो खुबसूरती गार्डन म बनते रहेगे गर्मियों के सिचन में दोस्तों तो आशा रखता हूँ कि आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी यदि पसंद आई हो तो हमरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना मत बुलिएगा दोस्तों तो आज के लिए इतना ही बाबाई टेक केर